Samsung Galaxy F41 और FLIPKART का स्मार्ट अपग्रेड के बारे में कुछ लेटेस्ट अपडेट्स मैं आप लोगों को इस वीडियो में दे रहा हूं। नमस्कार, मैं हूं देव, फिर से आप लोगों को एक बार स्वागत करता हूं आपका अपना YouTube channel the Dev reviews में। आज ये जो मैं वीडियो बना रहा हूं, इसके पीछे रीज़न ये है कि मैंने Flipkart smart upgrade के ऊपर में एक वीडियो बनाई थी, उसके ऊपर काफ़ी लोगों ने बहुत सारे क्वेश्चंस किए हैं। तो इस वीडियो में उन सब क्वेश्चंस का रिप्लाई मिल जाएगा और लेटेस्ट क्या अपडेट है वो भी मिल जाएगा। चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, अपने मोबाइल के स्क्रीन में आप लोगों को ले जाता हूँ। पहला अपडेट जो मैं आप लोगों को देना चाहता हूँ, उसके लिए अभी मैं आप लोगों को मेरे मोबाइल के स्क्रीन पर लेके आया हूँ और मैं खोल के रखा हूँ Flipkart big billion days का पेज। ये पेज को अगर हम लोग थोड़ा सा नीचे करेंगे तो यहाँ देखिए लिखा हुआ है बिगेस्ट लॉन्चेस। बिगेस्ट लॉन्चेस में Samsung Galaxy F41 शामिल है, तो इसको हम लोग टैप करते हैं। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि इसका एमआरपी जो है 19,999 है और इसका नॉर्मल सेल प्राइस है 16,990। मैं पेज को थोड़ा सा नीचे करता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दिया हुआ है Flipkart smart upgrade प्लान, जिसके लिए ग्यारह रुपया आपको लगेंगे। तो मैं पिछला वीडियो में आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन दिया था कि Samsung Galaxy F41 जो है वो Flipkart smart upgrade प्लान के अंडर आएगा, तो इससे ये प्रूव हो गया। अभी मैं यहाँ पे आप लोगों को एक और चीज़ दिखाना चाहता हूँ। अगर आप यहाँ पे देखें तो यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है valid on credit cards and Bajaj Finserv EMI card. इसको लेकर भी मेरे पास कई क्वेश्चंस आए थे कि बजाज फिनसर्व ईएमआई कार्ड में ये फैसिलिटी मिलेगा या नहीं, तो इसका जवाब आप लोगों को मिल चुका है कि बजाज कार्ड में भी आपको ये मिलेगा। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे देखिए आप लेफ़्ट साइड में ऐड लिखा हुआ है, तो ये ऐड को आपको टिक कर देना है। ये ऐड को आप लोग टिक करेंगे तो ही ये प्लान एक्टिवेट होगा। अब हम लोग यहाँ पे टैप करके इसका डिटेल्स देख लेते हैं। देखिए ये पेज खुल गई है। लेफ़्ट साइड में ऊपर में आपको दिखाई दे रहा है स्टैंडर्ड परचेज 19,999 जो है वो एमआरपी है।
big billion days का स्पेशल प्राइस इसका है fifteen thousand four hundred ninety nine. Additional कोई चार्जेस नहीं है, आप fifteen thousand four hundred ninety nine पे करेंगे। अगर ईएमआई से पे करना चाहते हैं तो नो कॉस्ट ईएमआई आपको पच्चीस सौ चौरासी रुपया पर मंथ के हिसाब से पड़ेगा। राइट साइड में देखिए कि flipkart smart upgrade plan के अंडर अगर ये प्रोडक्ट आप लेते हैं तो देखिए एमआरपी नाइनटीन ट्रिपल नाइन दिया हुआ है, big billion days price fifteen four double nine दिया हुआ है। Flipkart smart upgrade offer के लिए आपको डिडक्ट हो जाएगा चार हज़ार छः सौ पचास रुपया। प्रोग्राम फीस आपको लगेंगे ग्यारह रुपया, जो कि हम लोग टिक किए थे, तो आपको दस हज़ार आठ सौ साठ रुपया देना है। एक बात और है, अगर आपके पास स्टेट बैंक क्रेडिट कार्ड है तो ये ten thousand eight hundred sixty के ऊपर भी आपको एडिशनल टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, वो स्टेट बैंक की तरफ से। तो अभी तक जो मैं प्राइस बताया था ये सिक्सटी फोर जी बी वर्शन का है। अभी मैं one twenty eight G B version का आपको कैलकुलेशन बता देता हूँ। एम आर पी इसका है twenty thousand nine hundred ninety nine, big billion days price इसका है sixteen thousand four hundred ninety nine, जिसमें से आपको स्मार्ट अपग्रेड का ऑफर में four thousand nine hundred fifty rupees अभी पे करना नहीं पड़ेगा। प्रोग्राम फीस लगेगा ग्यारह रुपया, तो आपको इलेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड सिक्सटी पे करने से आपको ये फ़ोन मिल जाएगा। अगर आप नो कॉस्ट ईएमआई में लेना चाहते हैं तो आपको नाइनटीन हंड्रेड ट्वेंटी सेवन पर मंथ के हिसाब से ईएमआई देना पड़ेगा। इसमें भी जिसके पास स्टेट बैंक का क्रेडिट कार्ड है उनको फर्दर टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। मिलके ये प्राइस लगभग हम समझते हैं टेन थाउजेंड के करीब हो जाएगा। अब एक साल के बाद का सिनेरियो भी मैं बता देता हूँ कि यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है कि ये जो फ़ोन आप ख़रीद रहे हैं Flipkart smart upgrade offer में, या तो आप उस फ़ोन को एक्सचेंज करके नया फ़ोन ले लीजिए FLIPKART से, या फिर बाकी का जो थर्टी परसेंट पैसा है वो आप FLIPKART को पेमेंट कर दीजिए और इस फ़ोन को आप यूज़ करते रहिए। तो मैं उम्मीद करता हूं कि जो भी डिटेल्स मैंने आप लोगों के साथ शेयर किए हैं उसके बाद काफ़ी लोगों का जो डाउट्स थे वो क्लियर हो गए होंगे। अगर फिर भी आप लोगों के मन में कुछ डाउट्स है, क्वेश्चंस है, तो मुझे कमेंट करके बताइए, मैं उस कमेंट का रिप्लाई कर दूंगा।
अगर वीडियो पसंद आई है तो एक लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में ये वीडियो शेयर कर दीजिए। अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो बेल आइकन को दबा के ऑल पर प्रेस कर दीजिए, ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहे और आप लोगों के पास आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन डायरेक्टली पहुंचता रहे। तो फिर मिलते हैं एक दमदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार और जय हिंद।